मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज संत नामदेव के एक शब्द पर चर्चा करने जा रहे हैं। संत नामदेव 1270 से 1350 ईस्वी के बीच महाराष्ट्र एवं पंजाब में अलख जगाते रहे। बहुत ही प्यारा शब्द है, सुनो। कहते हैं, मैं बउरी मेरा राम भतार। इससे कम पर मामला होता नहीं। कहते हैं कि राम मेरा स्वामी है, राम मेरा प्रभु है, राम मेरा प्रियतम है और मैं उसके प्रेम में बिल्कुल पागल हो गई हूँ। जैसे कबीर साहब कहते हैं ना, मेरे बाबा मैं बौरा, सब खलक सयानी मैं बौरा। सारी दुनिया होशियार है, बस मैं ही एक पागल हूँ। कौन है पागल? जो बुद्धि के तल पर नहीं जीता, जो बुद्धि से नहीं चलता, जो तर्क से नहीं चलता। संसार बुद्धि से चलता है, तर्क से चलता है। पागल बुद्धि के नीचे चला जाता है। संत भी बुद्धि से नहीं चलता, लेकिन बुद्धि से जरा ऊपर चला जाता है, परमहंस हो जाता है। तो दुनिया की दृष्टि में वह भी पागल है। कहते हैं कबीर साहब, मेरे बाबा मैं बौरा, सब खलक से आनी। सारी दुनिया होशियार है, बस मैं केवल पागल हूं। मैं बिगड़ो बिगड़े जन औरा, मैं तो बिगड़ गया, कम से कम तुम तो मेरे पीछे लग करके पागल मत हो जाओ। कबीरा खड़ा बाजार में लिए लुकाठी हाथ, जो घर जा रहे अपना चले हमारा साथ। जो मेरी तरह पागल होने को जो तैयार हो वही मेरे साथ साथ चले। कहते मैं तो पागल हूँ, लेकिन कम से कम तुम अपने आप को संभालो। आप न बौरा राम की ओ बौरा। बड़ी प्यारी बात कह रहे हैं। कहते हैं लेकिन मैं खुद नहीं पागल हुआ, राम ने ही मुझे पागल कर दिया, मुझे ऐसा अपना दीवाना बना दिया कि मैं राम के प्रेम में पागल हो गया। सतगुरु जार गयो भ्रम मोरा। कहते हैं ये संसार, संसार में सुख है, यही एकमात्र भ्रम है, याद रखना। यही तृष्णा है, यही भ्रम है कि संसार में सुख मिल सकता है। कहते हैं सतगुरु क्या मिला, यह भ्रम मेरा मिट गया और मैं बिल्कुल राम के प्रेम में पागल हो गया। संत नामदेव कहते हैं, रच रच ताकऊ करऊ श्रृंगार। अब इस पागलपन में मैं राम के लिए अपने आप का श्रृंगार करता रहता हूं, संवारता रहता हूं। निराला भी एक केवल कवि नहीं थे, संत थे करीब करीब। निराला कहते हैं, कौन निर्णय लेगा? दुनिया कहती मुझको पागल, मैं कहता दुनिया को पागल, मैं पागल या दुनिया पागल। अब कौन निर्णय लेगा? मेरी नज़र में तो दुनिया पागल नज़र आती है, संसार में सुख के पीछे भागती है। भला संसार में किसी को सुख मिला है आज तक?
कहते हैं संत नामदेव, रच रच ताकौ करो श्रृंगार। मैं अपने प्रियतम को रिझाने के लिए हमेशा श्रृंगार करती रहती हूँ। कहते हैं, जैसे गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं कि बूझी तपत घरह पिय आया, मेरी तृष्णा बुझ गई, मेरा दाह बुझ गया, मेरा ताप मिट गया। कैसे? मेरा प्रियतम मेरे घर में आ गया, मेरा गोविंद स्वयं ही मुझसे मिलने आ गया, सगल सिंगार हुण मुझे ही सुहाया। और अब तो अपने को श्रृंगार करना, सारे श्रृंगार करना मुझे अच्छा लगता है, राम के लिए दीवाना होना मुझे अच्छा लगता है। संत नामदेव कहते हैं, भले निंदो भले निंदो भले निंदो लोग, लोग मेरी निंदा करें, इससे मुझे अब कुछ फर्क नहीं पड़ता। मैंने अपने प्रियतम को पा लिया, मैंने अपने प्रियतम के साथ जीना सीख लिया, ये मेरे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तनमन राम पियारे जोग। सच कहो, इस शरीर का एक ही उपयोग है, इस मन का एक ही उपयोग है कि हम राम के लिए मिट जाएं, राम के लिए दीवाना हो जाएं, राम के साथ मिलकर एक हो जाएं, राम को अपने सेज पर सुला लें, राम के सुमरन में जीना शुरू करें। इससे सुंदर उपयोग इस शरीर का हो नहीं सकता, इस मनुष्य जन्म का हो नहीं सकता। कहते हैं संत नामदेव, मगर कैसे होगा ये? वाद विवाद काहू सुन कीजिए। एक चीज से बचो, अहंकार तुम्हें हमेशा वाद विवाद में ले जाता है। स्वयं को सही और दूसरे को गलत सिद्ध करना, बस यही सारी दुनिया कर रही है। यही अहंकार का खेल चल रहा है कि मैं सही हूं और सब लोग गलत हैं। जहां भी सही गलत का खेल चले, समझ लेना अहंकार का खेल चल रहा है। हो सके तो चुप रहना सीखो, बोलो तो मधुर वचन बोलो। पहली कोशिश करो चुप रहो, मौन रहे, और जब भी बोलो मीठा बोलो। अगर मीठा बोलोगे, अगर हाँ कहना सीख लोगे तो अहंकार के पार चले जाओगे। हो सके तो चुप रहना सीखो, बोलो तो मधुर वचन बोलो। कोई हो जाए आग तो शीतल पानी की बरसात करो। अगर तुम्हारा पति, अगर तुम्हारी पत्नी, अगर तुम्हारे कलीग्स, तुम्हारे सहयोगी, तुम्हारा मित्र कभी अशांत हो जाए तो प्रज्ञा इसमें है कि तुम शांत हो जाओ, तुम शीतलता की बरसात करो। क्या रखा विवाद बढ़ाने में या बात कोई मनवाने में? अगर तुम सिद्ध भी कर दो कि तुम सही हो, अगर लोग तुम्हारी बात भी मान लें, इससे क्या फर्क पड़ता है? क्या रखा विवाद बढ़ाने में या बात कोई मनवाने में? शीतलता शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। मुझे याद है एक दंपत्ति मेरे घर पर आया, जब तक मैं उनसे मिलने के लिए आता काफ़ी विवाद वो कर रहे थे, काफ़ी गरम गरम बातें दोनों में हो रही थी।
मैं आया, मैंने उन सबसे पूछा कि बहुत देर से मैं देख रहा हूँ कि तुम लोग कुछ विवाद में उलझ गए हो, बात क्या है? पत्नी ने कहा कि ऑफिस से आते समय मैंने पति को कहा कि आलू प्याज और टमाटर लेके आना। ये सज्जन आलू प्याज लेकर के चले आए। मैंने कहा टमाटर क्यों नहीं लाया? तो कहते तुमने टमाटर के लिए कहा ही नहीं था। मुझे अच्छी तरह याद है कि फ़ोन में मैंने कहा था टमाटर भी ले आना। मैंने पति से कहा कि क्या बात है, तुम क्यों झगड़ रहे हो? पति ने कहा हद ही कर दिया, जब मैं सब्जी दुकान पर गया, जब आलू प्याज ला सकता था तो टमाटर भी ला सकता था। मुझे अच्छी तरह याद है इसने टमाटर के लिए कहा नहीं। मैंने कहा तुम दोनों एक दूसरे को प्यार करते हो? उन्होंने कहा हाँ, प्यार तो बहुत करते हैं। मैंने कहा मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम्हारे प्यार से ये टमाटर ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पत्नी ने कहा कि आप समझे नहीं, महत्वपूर्ण टमाटर नहीं है, महत्वपूर्ण है कि सही कौन है और गलत कौन है। मैंने कहा कि अब तक ये विवाद चलता रहेगा? पत्नी ने कहा कब तक? आज रात में सोना कहाँ है? फैसला हो ही जाए कि कौन सही है और कौन गलत है। मैंने कहा क्या बच्चों के सामने भी झगड़ा कर लेते हो? उन्होंने कहा हाँ हाँ, कोई दिक्कत नहीं होती। बच्चे जब आपस में खेल खेलते हैं तो मम्मी पापा का खेल खेलते हैं और मम्मी पापा बन करके झगड़ा करते हैं, यही उनका खेल है। और ऐसे वातावरण में जब बच्चे बड़े होते हैं, माँ बाप को झगड़ते तो देखते हैं। मैंने उनसे पूछा कभी प्रेम से एक दूसरे का हाथ भी हाथों में लेते हो? पत्नी ने तो घूंघट सरका लिया, आप कैसी अनर्थकारी बात कर रहे हैं, बच्चों के सामने और प्रेम से एक दूसरे का हाथ हाथों में लेना। अब बच्चे मम्मी पापा को अपने झगड़ते हुए देखते हैं तो सोचते हैं कि झगड़ा करना कोई पुण्य का कार्य है, और कभी प्रेम से एक दूसरे से बात करते देखा नहीं, प्रेम से हाथों में हाथ लेते देखा नहीं, तो फिर बच्चों के लिए माँ बाप तो आदर्श होते हैं। और ऐसे वातावरण में जो बच्चे बड़े होते हैं, तुम सोचते हो उनकी ज़िंदगी में कोई शील आएगा, कोई प्रेम आएगा? नामदेव ठीक कहते हैं, वाद विवाद काहू सुन कीजिए। उन दोनों को मैंने कहा है कौन सही है कौन गलत, क्या रखा इस नादानी में, कौड़ी की चिंता करने में हीरा बह जाता पानी में। जब भी शिकवा शिकायत हो, सुनो, जब भी शिकवा शिकायत हो, जानना तुम ही खलनायक हो। अत प्रेमम शरणम गच्छामि भज ओशो शरणम गच्छामि। इस वाद विवाद में मत पड़ो। अगर चाहते हो परमात्मा के मार्ग पर चलना तो वाद विवाद से बचो। कहते हैं संत नामदेव, रसना राम रसायन पीछे। पहला काम, वाद विवाद मत करो। और दूसरा काम, हमेशा राम रस को पीते रहो। क्या है राम रस? गुरु अर्जुन देव जी बड़ी सुंदर परिभाषा दे रहे हैं। अमृत वाणी हर हर तेरी, सुन सुन होए परम गति मेरी। ये जो अमृत रस झर रहा है, ये परम संगीत तुम पर बरस रहा है, परमात्मा का सच्चिदानंद तुम पर बरस रहा है। बस उस अखंड कीर्तन की बरसात अपने ऊपर अनुभव करो। इस राम रस को पीते हुए सदा जियो। और फिर इसमें झूमो, ये है परमात्मा की शराब। पीना हो तो मैं खाने चल। क्या साधारण मैं खाने चलते हो? चलो गोविंद के मैखाने में चलते हैं, चलो सदगुरु के मैखाने में चलते हैं। पीना हो तो मैखाने चल, लुटने का जश्न मनाने चल। लुट जाओ इस प्यार में गोविंद के। क्या होगा मंदिर जाने से? मन को भीतर समझाने चल। ये भीतर के मंदिर में जाना है, मन को वहां समझाना है। हंगामा करने वालों को बच्चों का रुदन सुनाने चल। घर से बड़ी दूर है मस्जिद तो चलो ये कर ले, किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। ये असली पूजा है। भीतर चलो और बाहर प्रेम की बरसात चलो। भीतर प्रेम की बारिश में भीगो और बाहर प्रेम की बरसात करो, और तब देखोगे कि तुम्हारे जीवन की शैली कैसी आनंदमय हो जाती है। जो अंधियारे में रहते हैं उनके घर दीप जलाने चल। रब गाता रहता आठ पहर, चुप होकर उसे रिझाने चल। हमेशा भीतर प्रभु का एक संगीत चल रहा है, जरा शांत हो जाओ, जरा भीतर चलो, जरा प्रभु को रिझाओ। गोविंद खड़ा है मुर्शिद बन, कदमों में शीश झुकाने चल। और प्रभु तुम्हारे सामने आता है, मुर्शिद बनकर आता है, पूरा गुरु बनकर के आता है। उसके चरणों में चलो, उससे जरा राज सीखो, उससे जरा ये रहस्य जानो कि गोविंद किस रूप में विद्यमान है तुम्हारे भीतर, कैसे दिन रात अखंड कीर्तन चल रहा है, उससे रहस्य जानो और फिर उसके प्रेम में पड़ो। कहते हैं संत नामदेव, अब जिय जान ऐसी बनाई, मिलऊ गोपाल निशान बजाई। कहते हैं अब मेरे समझ में आ गया, कामिल मुर्शिद की कृपा हो गई, अब मेरी समझ में आ गया, मिलऊ गोपाल निशान बजाई। अब तो ढिंढोरा पीट करके मैं गोविंद से मिलने जा रहा हूं। भले निंदो भले निंदो भले निंदो, लोग लोग निंदा करें, अब इसकी मुझे परवाह नहीं है। जैसे मीरा कहती है ना, अब तो बात फैल गई जानत सब कोई, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। अब जाने लोग निंदा करें, इसकी बिल्कुल मुझे चिंता नहीं है। उस निंदा करे नर कोई, इसकी मुझे कोई चिंता नहीं है। नामे श्रीरंग भेटल सोई। अब मेरा गोविंद मुझे मिल गया, अब लोगों की निंदा स्तुति की क्या चिंता है मुझे। जो भी दिखता सब लहर लहर, सुनो ये निंदा और स्तुति ये सब तो लहरें हैं। जो भी घटता सब लहर लहर, जो भी घटनाएं घटती हैं आखिर हैं तो लहरें ना। है मिलन लहर, है विरह लहर, सुख दुख निंदा स्तुति लहर। लहरों को मूल्य न दे प्यारे, हर पल हरि खड़ा तेरे द्वारे। अत सिंधुम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। ये जीवन सिंधु है, ये गोविंद तुम्हारे भीतर सिंधु की तरह विद्यमान है। गोविंद के उस सागर में अपनी बूंद को मिटा देना, यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Alles.